Hello friends, welcome back my YouTube channel Queens Beauty. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के रिक्वेस्ट पर लेकर आई हूँ एक बहुत ही अच्छा हेयर टिप्स। फ्रेंड, जैसा कि आप सभी मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैम मैं एग नहीं यूज करती हूँ तो उसके जगह हम क्या यूज करें, तो फ्रेंड मैं कोई आज हेयर पैक नहीं लेकर आई हूँ, आपको एक बहुत ही अच्छा ऑयल बताने जा रही हूँ जो कि आपको हर दूसरे दिन में आपको करना है अपने स्कैल्प पर और अपने बालों पर। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको मैं सामान बता दूं कि आपको क्या चाहिए। तो इसके लिए हमें चाहिए तीन मीडियम साइज़ के प्याज। मीडियम साइज़ के तीन प्याज ले लीजिए। फ्रेंड्स, अगर आप कोशिश करना, अगर प्याज आपको वाइट प्याज आती है, उसके छिलके ही वाइट होते हैं, अगर आपको वाइट प्याज मिल जाए तो बहुत अच्छी चीज़ है, वरना आप कोई भी प्याज ले सकते हैं। प्याज हमें तीन मीडियम साइज़ चाहिए, एक विटामिन ई की कैप्सूल चाहिए और दो चम्मच हमें कैस्टर ऑयल चाहिए। कैस्टर ऑयल आपको कहीं भी किसी भी केमिस्ट शॉप पे बहुत आसानी से मिल जाता है, तो आपको दो चम्मच कैस्टर ऑयल चाहिए। इन तीनों चीज़ों को जब आप प्याज लेते हैं तो प्याज को अच्छे से कद्दूकस कर लें, कद्दूकस करके प्याज का रस निकाल लें। प्याज का रस फ्रेंड्स आपको छन्नी से नहीं छानना है, कई बारी हम छन्नी से छानते हैं तो उसमें प्याज के भी कण आ जाते हैं जो हमारे हेयर्स के लिए सही नहीं होते। तो आप सबसे पहले कोई कॉटन का कपड़ा लेना, कॉटन के कपड़े में जो आपने प्याज को कद्दूकस कर रखे हैं उसे निचोड़ेंगे तो आप देखेंगे बहुत अच्छे से उसमें से काफ़ी मात्रा में रस निकलता है। आपको उसमें मिक्स करनी है विटामिन ई की कैप्सूल प्याज के रस में और आपको मिक्स करनी है कैस्टर ऑयल। फ्रेंड, इसमें कैस्टर ही ऑयल मिक्स करना है, इसमें कोई भी चीज़ें आप अलग से नहीं ऐड कर सकते। विटामिन ई की कैप्सूल, कैस्टर ऑयल और प्याज का रस, इन तीनों चीज़ों को आप मिक्स करिए, अपने स्कैल्प पे लगाइए। स्कैल्प पे लगाने के बाद आप अपने बालों में लगाइए। फ्रेंड, आप अगर दिन में लगाते हैं तो कम से कम इसे तीन घंटा रखिए। अगर आप रात में लगाते हैं, जैसे अगर रात में आप सोते समय इस चीज़ को लगाते हैं और उसके सुबह वॉश करिए तब तो बहुत अच्छा है। और अगर आप दिन में लगाते हैं तो आप इसे तीन घंटा रखिए। फ्रेंड्स, रात की चीज़ें हमें बहुत ज़्यादा काम देती हैं क्योंकि उस समय हमारी बॉडी रिलैक्स होती है, हमें कहीं पॉल्यूशन वगैरह में सभी चीज़ों से ही रिलैक्स मिलता है, तो वो चीज़ें ज़्यादा काम करती हैं। तो अगर आप कोशिश करिए कि आप इन्हें रात में यूज करिए और सुबह शैम्पू कर लीजिए। अगर आप रात में कहते हो कि नहीं प्याज के रस से स्मेल आती है तो आप कोई भी पतला सा शावर कैप यूज करिए। ध्यान रहे दोस्तों, शावर कैप कभी भी प्लास्टिक के नहीं होने चाहिए। आप आजकल शावर कैप बहुत ही अच्छे आते हैं, डिस्पोजेबल शावर कैप आते हैं, आप उसे यूज करिए। रात को सोते समय प्लास्टिक के शावर कैप लगाकर नहीं सोना चाहिए क्योंकि हमारे जो स्कैल्प से जो स्वेटिंग निकलती है उससे कभी-कभी हमारे सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो जाता है अगर हम शावर कैप प्लास्टिक वाला लगाएं तो। प्लीज़ फ्रेंड, आप लोग शावर कैप प्लास्टिक का मत यूज करिएगा, आप यूज करिएगा हाँ केवल डिस्पोजेबल वाले। और इसे रात में रख लीजिए और सुबह दिन शैम्पू कर लीजिए। फ्रेंड्स, इसे आपको वीक में तीन बार करना है। आप देखना दोस्तों, इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है। अगर आपको सूट करे और आपको पसंद आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा। तो मिलती हूँ फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छी सी चीज़ों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।